हेलो दोस्तों, welcome to Nik MechTech. आज की वीडियो में हम लोग यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यू की यूनिट थर्ड को बहुत अच्छी तरीके से कवर करने वाले हैं और इस यूनिट थर्ड के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि देखो, जैसा कि आप लोग नाम से समझ पा रहे हो यहाँ पर understanding harmony in the family and society, तो ये यूनिट आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि दोस्तों इससे क्वेश्चन आते ही आते हैं। आपको बताना है कि भाई किस तरीके से हम लोग अपनी फैमिली के साथ हारमोनी में रह सकते हैं और सोसाइटी के साथ हारमोनी में रह सकते हैं। इसी बेसिस पे हमारे पास पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों वो यही है कि right understanding in the individual is the basic harmony in the family. Right understanding बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी इंसान के अंदर अपनी फैमिली के साथ अगर वो हारमोनी में रहना चाहता है। Which is building block of harmony in the society, और जो कि बिल्डिंग ब्लॉक भी है सोसाइटी में हारमोनी का, ठीक है। यानी कि आप अगर अपनी सोसाइटी के अंदर भी हारमोनी में रहना चाहते हो तो आपके अंदर राइट अंडरस्टैंडिंग की होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आपके अंदर राइट अंडरस्टैंडिंग होगी तो उसके बेसिस पे आप लोग आपके घर वालों के रिलेशनशिप बहुत अच्छे होंगे, आपके और आपकी फैमिली के रिलेशनशिप बहुत अच्छे होंगे। आप अपनी फैमिली को, अपने पेरेंट्स को अच्छी प्रॉस्परस लाइफ दे सकते हो, है ना, ठीक है। तो वो सब चीज़ है दोस्तों। और उसके बेसिस पे फिर आप सोसाइटी लेवल पर जाते हो, सोसाइटी में हारमोनी मेंटेन करके चलनी होगी, वो इसी के बेसिस पे होगी जब आपका फैमिली बहुत अच्छे तरीके से होंगे, आपके रिलेशन फैमिली के साथ, और फैमिली एक फैमिली फिर बहुत सारी फैमिली रहती है ना सोसाइटी के अंदर, उसी बेसिस पे। तो यहाँ पर वही बोला गया कि अपने कमेंट्स दीजिए इस बात पे कि राइट अंडरस्टैंडिंग क्यों ज़रूरी है। तो आप मुझे छोटी सी बात बताइए, खुद छोटी सी छोटी सी बात बताइए। देखो, राइट अंडरस्टैंडिंग इसलिए ज़रूरी है, यहाँ पर देखो चार पॉइंट दे रखे हैं, राइट अंडरस्टैंडिंग, प्रॉस्पेरिटी, फियरलेसनेस और को एग्जिस्टेंस। देखो, राइट अंडरस्टैंडिंग इसीलिए ज़रूरी है अपनी फैमिली के अंदर। अगर आपके अंदर राइट अंडरस्टैंडिंग होगी तो आप अपनी फैमिली को बेहतर तरीके से समझ पाओगे, है ना। और प्रॉस्पेरिटी की अगर मैं बात करूं तो प्रॉस्पेरिटी ये है, कोई भी आप लोग जॉब वगैरह कर रहे हो और आपकी एक इनकम सोर्स यानी बन गया है। देखो, फैमिली में अगर आप अपनी फैमिली को अच्छी लाइफ देना चाहते हो तो दोस्तों जाहिर सी बात है पैसों की ज़रूरत तो पड़ेगी ही पड़ेगी। उनकी जो बेसिक नीड है उनको तो आपको पूरा करना पड़ेगा। अब वो नीड किस तरीके से पूरी करोगे कि जो भी आप काम कर रहे हो वो कंटिन्यूस मैनर में आपके पास बना रहे। अगर कंटिन्यूस मैनर में बना रहेगा तो एक ऐसी सिचुएशन होगी, वो होगी कंटिन्यूस हैप्पीनेस की सिचुएशन आपके पास आ जाएगी। अगर कंटिन्यूस हैप्पीनेस की सिचुएशन आपके पास आ गई तो आप अपनी फैमिली को प्रॉस्पेरिटी दे सकते हो, यानी कि प्रॉस्परस लाइफ दे सकते हो। फिर यहाँ पर फियरलेसनेस, ट्रस्ट के बारे में बात किया गया है कि अपनी फैमिली के साथ दोस्तों ट्रस्ट भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। फिर को एग्जिस्टेंस के बारे में आपको जानना पड़ेगा कि किस तरीके से मतलब बॉडी और सेल्फ को एग्जिस्टेंस मैंने आपको बताया था ना उनके बारे में कि आपकी बॉडी एक बॉडी है और आप को मतलब आप आई और बॉडी दोनों को एग्जिस्टेंस है ह्यूमन बीइंग में, ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो वही चीज़ दोस्तों यहाँ पर लिखा है पॉइंट के बेसिस पे, आप लोग यहाँ पर पढ़ भी सकते हो। सबसे पहला पॉइंट यही लिखा गया है, the harmony is the society being from individual. जो देखो हार्मनी की स्टार्ट होता है सोसाइटी लेवल पे, सबसे पहले इंडिविजुअल लेवल पे ही स्टार्ट होता है, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं स्टार्टिंग की बात करूं दोस्तों, तो अगर आपके अंदर, अगर आप हार्मनी चाहते हो, कहाँ पर सोसाइटी में हार्मनी चाहते हो, तो सबसे पहले आपको राइट अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए खुद। उसके बाद दोस्तों राइट अंडरस्टैंडिंग जो आपके अंदर होगी, फिर इससे आपके रिलेशनशिप बहुत अच्छे बनेंगे अपनी फैमिली के साथ, तो फैमिली में हार्मनी मेंटेन रहेगी, ठीक है, खुशहाली बेसिकली रहेगी आपकी फैमिली के अंदर। और आपको पता है कि सोसाइटी के अंदर बहुत सारी फैमिलीज़ रहती हैं, तो अगर एक फैमिली बहुत अच्छी तरीके से रह रही है, उसके अंदर हारमोनी है फैमिली के अंदर, तो वो दूसरी फैमिली के साथ भी हारमोनी में रह सकती है। इस तरीके से वो सोसाइटी के कांटेक्ट में हारमोनी में रह सकती है। तो वही चीज़ लिखा गया है कि सबसे पहले अगर मैं हारमोनी चाहता हूँ सोसाइटी लेवल पर, तो हमें स्टार्टिंग कहाँ से करनी पड़ेगी, अपने आप से स्टार्टिंग करनी पड़ेगी। We need to ensure right understanding in the individual as the foundation of harmony in the society, ठीक है। ये क्या है, फाउंडेशन है, स्टार्टिंग ही यहीं से होती है। With right understanding the need of physical facility in the facility can be ascertain, यानी कि देखो राइट अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे जो भी आपकी फिजिकल फैसिलिटीज़ हैं फैमिली की, है ना, वो उनको भी तो देखना होगा ना आपको, उसको पूरा कर सकते हो आप लोग, और उसके बेसिस पे अपनी फैमिली को प्रॉस्परस लाइफ भी दे सकते हो। और राइट अंडरस्टैंडिंग क्या इंश्योर करती है, यही चीज़ इंश्योर करती है in prosperity in the family, family में प्रॉस्पेरिटी बनी रहे, ठीक है। किस तरीके से जो भी आपकी फैमिली की फिजिकल नीड है उसको आप लोगों को पूरा करना है। Understanding the human relationship lead to harmony and trust, ठीक है, यानी कि वही कि आपको ह्यूमन रिलेशनशिप एक, एक दूसरे के बीच में रिलेशनशिप किस तरीके से है उसको अच्छी तरीके से समझना पड़ेगा आपको, उसको ट्रस्ट करना पड़ेगा उन पर, है ना। तो ये सब चीज़ यहाँ पर आपको लिख, आई होप आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पर बेसिकली यही बोल, बोला गया था दोस्तों कि आपको राइट अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप अपनी फैमिली के साथ हारमोनी लाइफ जीना चाहते हो, अपनी फैमिली के साथ रहना चाहते हो अच्छी तरीके से, और फिर हारमोनी सोसाइटी के साथ अगर आप हारमोनी में रहना चाहते हो तो पहले अपने आप को समझो, फिर फैमिली के साथ उनकी जो फिजिकल नीड है उनको पूरा करो और उनके, उनके साथ हारमोनी में रहो, उसके बाद आप लोग सोसाइटी में रह सकते हो अच्छी तरीके से, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट अगर मैं क्वेश्चन की बात करूँ तो हमारे पास है दोस्तों What are the different way to have harmony in the society? Society में किस तरीके से आप लोग रह सकते हो, कौन कौन से अच्छे तरीके हैं, अलग अलग तरीके हैं। देखो सबसे पहला जो पॉइंट है वो यही पॉइंट कह रहा है जो मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि सबसे पहले आप अपने अपने अंदर को समझो, राइट अंडरस्टैंडिंग लाओ, फिर अपनी फैमिली के साथ हारमोनी में रहो, उसके बाद आप लोग सोसाइटी लेवल पे हारमोनी में रह सकते हो। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखा है, the feeling of being related to every human being in a society led to our participation in the undivided society. तो यानी कि वही चीज़ है कि हर कोई चाहता है कि सोसाइटी एकजुट होकर रहे, है ना। सोसाइटी में जितने लोग भी रह रहे हैं दोस्तों एकजुट होकर रहे, ये ना आपस में लड़ाइयाँ ही हो रही हैं, ऐसा ना हो, फैमिली ऐसी फैमिलीज ना हो सोसाइटी के अंदर कि आपस में लड़ाइयाँ ही कर रही हैं, ऐसा ना हो, ठीक है। When we have achieve harmony at the level of individual, जब हम अचीव कर लेते हैं हारमोनी इंडिविजुअल लेवल पर, explore the harmony at the family level, और उस हारमोनी को हम लोग एक्सप्लोर करते हैं अपनी फैमिली लेवल तक, ठीक है। And walk toward achieving harmony in the level of society, और आगे फिर हम लोग बढ़ते हैं कि किस तरीके से हमें सोसाइटी लेवल पर हारमोनी को अचीव करना है। This give us feeling of world family, यही हमें ऐसी फीलिंग देती है वर्ल्ड फैमिली की, ठीक है। I hope आपको समझ आ रहा होगा यहाँ पर। फिर यहाँ पर हम लोग काम कौन कौन से कर सकते हैं भाई, कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हम लोग कर सकते हैं अगर अपनी सोसाइटी में हारमोनी आप लोग चाहते हो तो। तो देखो सबसे पहला क्या है, एजुकेशन सोसाइटी थ्रू वर्कशॉप। अपनी सोसाइटी को एजुकेट कर सकते हो वर्कशॉप से, सेमिनार से, स्ट्रीट प्ले कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। This is about organising workshop, seminar, street play at a various level of society, अलग अलग लेवल पे आप लोग कर सकते हो। The activity may be carry out by the N G O, must receive the support government organisation. और जो भी आप लोग एक्टिविटी कराई जाए, जो भी आप लोग एक्टिविटी कराओ अपनी सोसाइटी के अंदर, वो एन जी ओ के द्वारा की जाए, ज़्यादा हो तो और अच्छी बात है, गवर्नमेंट का सपोर्ट भी रहे, है ना। These activities can be categorize in three type of, तीन तरीके से आप लोग डिवाइड कर सकते हो। एक तो नोइंग द सेल्फ, अपने आप को समझो, knowing the existence on the basis of self, कि अपने आप के बेसिस पे यानी कि सेल्फ के बेसिस पे किस तरीके से आप लोग एग्जिस्ट कर रहे हो उसको समझने के लिए, ठीक है। Knowing the definite human conduct with the contribution of self in existence, इसको समझिए दोस्तों। और आप लोग क्या कर सकते हो, value education in education institution, जो भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है वहाँ पर वैल्यू एजुकेशन दे सकते हो। यानी कि बेसिकली देखो जब अब छोटा बच्चा होता है अपने पेरेंट्स से ही तो सीखता है क्या उसकी वैल्यू एजुकेशन है, कैसे उसको संस्कार प्राप्त हुए हैं, दूसरों की निंदा नहीं करनी है, रेस्पेक्ट करना है, तो वो सब चीज़ आप लोग इंस्टीट्यूशन में सिखा सकते हो। Value education should be introduce in current education system at all levels, जैसे आपके प्राइमरी स्कूल्स हो गए, सेकेंडरी स्कूल हो गए, सीनियर सेकेंडरी स्कूल हो गए और कॉलेज लेवल पर सब जगह वैल्यू एजुकेशन दी जानी चाहिए।
और helping to apply value to the real world, और जो वैल्यू आपको दी जाए उसको किस तरीके से आप लोग रियल वर्ल्ड में अप्लाई करो, ठीक है। तो वो सब चीज़ें हैं। तो ये यहाँ पर ये तरीके होते हैं, अगर आप सोसाइटी में हारमोनी मेंटेन करना चाहते हो तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हो। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, व्हाट इज़ जस्टिस। हमको बताना है भाई जस्टिस क्या होता है, how does it lead to mutual happiness, ये किस तरीके से म्यूचुअल हैप्पीनेस में लीड करता है, ठीक है। या फिर what is the meaning of justice in human relationship, human relationship में जस्टिस का क्या मीनिंग होता है। यहाँ और जस्टिस न्याय नहीं है दोस्तों, याद रखना। How does it follow the family to the world family, ठीक है, अपनी फैमिली से और वर्ल्ड फैमिली तक किस तरीके से फॉलो करता है। यहाँ पर इस तरीके से और पूछा गया है कि what is justice, what are the four elements, is it continuous और टेम्पररी नीड। जो जस्टिस है कंटिन्यूस है या फिर टेम्पररी नीड है, इसको बताना है। तो बेसिकली अगर मैं जस्टिस के बारे में बात करूँ दोस्तों, और जस्टिस किस तरीके से म्यूचुअल हैप्पीनेस का काम करता है या फिर वो लीड करता है, है ना। तो देखो अगर मैं जस्टिस की बात करूँ दोस्तों तो एक बात आपको याद रखनी है, एक छोटे से एग्जांपल से इसको समझिए। मान लो आपके पेरेंट्स हैं, है ना, आपके पेरेंट्स हैं और आप छोटे बच्चे हो, और आपको वो क्या सिखाते हैं, अपनी वैल्यूज़ सिखाते हैं कि भाई दूसरों की आपको बुराइयां नहीं करनी है, आपको अच्छी तरीके से उनके साथ रहना है, इंटरेक्ट करके रहना है, ठीक है। और ऐसा नहीं कि भाई किसी को भी जज करने लगो आप हाई और लो के बेसिस पे, यानी कि वही कास्ट सिस्टम के बेसिस पे किसी को जज नहीं करना, है ना, किसी के मतलब सेक्स के रिलेटेड भी उसको जज जज नहीं करना कि आप मेल है फीमेल है या ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर है, है ना, ऐसा कुछ अपने बच्चों को नहीं सिखाना है। तो बेसिकली जस्टिस का मतलब यही है, justice is the recognition of values, है ना, कि जो वैल्यूज़ हैं आपकी उसका रिकग्निशन देना दोस्तों, in the relationship their fulfilment, in the right evaluation of the fulfilment, ठीक है, रिजल्टिंग इन म्यूचुअल हैप्पीनेस। तो इसका रिजल्ट क्या मिलेगा, आप अगर अपने पेरेंट्स अपने बच्चों को अच्छी अच्छी शिक्षा दोगे दोस्तों, है ना, उनको अच्छे तरीके से समझाओगे, अच्छे तरीके से उनको बताओगे क्या उनकी वैल्यूज़ वगैरह क्या हैं, उनको अच्छा ज्ञान दोगे दोस्तों, तो इसका रिजल्ट क्या मिलेगा, म्यूचुअल हैप्पीनेस का रिजल्ट मिलेगा। वो कहीं किसी की बुराई वगैरह नहीं करेंगे, कहीं किसी को जज वगैरह नहीं करेंगे, है ना। और तो अगर वो जज करेंगे तो वहाँ कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट होने लगेंगे, झगड़े होने लगेंगे, तो इन सबको नेगलेक्ट हम लोग कर सकते हैं अगर हम उनको अच्छी तरीके से शिक्षा देंगे और उनको सब अच्छी तरीके से उनको बताएंगे। Justice concern itself with the proper ordering thing and people within the society. तो यहाँ पर बोला गया है दोस्तों, ये आप लोग लिख समझ सकते हो, जस्टिस क्या कंसर्न करता है कि itself with the proper ordering of the thing, कि भाई जो बच्चे को समझाया जाए या किसी को समझाया जाए दोस्तों, एक ऑर्डर में उनको समझाया जाए, है ना, विद इन द सोसाइटी.
तो आई थिंक आपको समझ आ गया होगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर एलिमेंट्स के बारे में। सबसे पहले रिकग्निशन ऑफ वैल्यू, कि वैल्यू का रिकग्निशन होना चाहिए, है ना। जो वैल्यू दी गई है, मान्यता दी गई है, उनको बच्चों को आपको बताना है, ठीक है। फुलफिलमेंट उसको किस तरीके से कर सकते हो, इवेल्यूएशन किस तरीके से आप लोग कर सकते हो, और किस तरीके से ये सब चीज़ें दोस्तों म्यूचुअल हैप्पीनेस इंश्योर करके चलती हैं। तो ये क्या हो गया, आपके एलिमेंट्स हो गए फोर, तो ये आपको याद रखने हैं। और जब when all the four are ensured, जब ये फोर चारों इंश्योर हो जाते हैं, जस्टिस इज इंश्योर, तो जस्टिस क्या हो जाती है, इंश्योर कर हो जाती है। अब देखो इस पॉइंट से आपको और अच्छी तरीके से ये समझ आएगा। Mutual fulfilment is the hallmark of justice and justice is essential in all relationship. आप सभी को पता है कि भाई जस्टिस हर रिलेशनशिप में ज़रूरी है ही। Justice start from family. Justice start कहाँ से होता है दोस्तों, फैमिली से स्टार्ट होता है। And slowly expand to the world family, और उसके बाद दोस्तों वर्ल्ड फैमिली में वही एक्सप्लोर होता है। बेसिकली आपको बताया नहीं, सबसे पहले राइट अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर आएगी, फिर फैमिली में हारमोनी मेंटेन होगी, उसके बाद आप लोग सोसाइटी लेवल पर जा सकते हो हारमोनी मेंटेन करने के लिए। तो वही चीज़ यहाँ पर बोला गया है, जस्टिस सबसे पहले फैमिली से स्टार्ट होगा, फैमिली अपने बच्चों को सिखाएगी, और फिर वही फिर उसके बाद सोसाइटी में एक्सपेंड होगा धीरे धीरे, फिर वर्ल्ड फैमिली में एक्सपेंड, एक्सपेंड होगा। The child gets the understanding justice in the family. जो एक बच्चा है वो जस्टिस कहाँ से समझता है, अपनी फैमिली से समझता है दोस्तों, है ना। With this understanding he go out in the society, और जो उसके पेरेंट्स उसको समझाते हैं अपनी फैमिली से जो कुछ भी सीखता है, उसके साथ ही वो कहाँ जाता है, अपनी फैमिली के साथ जाता है ना। He goes out in the society, उसके बाद वो सोसाइटी में जाता है एंड इंटरेक्ट विद पीपल, और अलग अलग लोगों से मिलता भी है, ठीक है। बोलते नहीं है कि भाई तुम्हारा क्या बिहेवियर है, तो आपके पेरेंट्स से, आप तुमने अपने पेरेंट्स से यही शिक्षा ली होगी ना, तुम्हारे पेरेंट्स ने यही सिखाया होगा ना, जब कोई गलत सलत किसी को बोलता है तो यही तो बोलते हैं ना। तो वही चीज़ है जस्टिस दोस्तों, कि आप लोगों को अच्छी शिक्षा देनी चाहिए, आपके फैमिली की जो, जो भी है उसकी वैल्यूज़ आपको प्रोवाइड की जानी चाहिए, और जो कि आपको मिलती भी है, आपके सारे पेरेंट्स सब, सब यही सिखाते हैं, अच्छी तरीके से आपको रहना है, किसी से निंदा नहीं करनी, किसी की भी, किसी को जज नहीं करना आपको। तो ये सब आपकी वैल्यूज़ होती हैं दोस्तों। If the understanding of justice ensured in the family, there will be justice in all interaction we have the in the world at large. ठीक है, तो यहाँ पर वही बोला गया है, अगर जस्टिस इंश्योर करके चलेगा अपनी फैमिली के अंदर, है ना, if the understanding of justice ensured in a family, अगर फैमिली के अंदर ही जस्टिस को इंश्योर हो जाएगा, उसके बाद पीपल, बच्चे होंगे सोसाइटी में निकलेंगे, सोसाइटी से अलग अलग बड़े लेवल पे भी जा सकते हैं, वर्ल्ड लेवल पर भी, ठीक है, वही चीज़ है। If we do not understand the value in relationship, अगर हम ऐसा नहीं समझेंगे तो होगा क्या दोस्तों, we are governed by our petty prejudice and conditioning, है ना। अगर हमको गलत शिक्षा मिलेगी दोस्तों, जो हमारी कंडीशनिंग की जाएगी, तो उसका इफेक्ट भी पड़ेगा। हम लोग क्या इफेक्ट पड़ेगा, हम लोग ट्रीट करने लगेंगे पीपल को एज हाई और लो बेस पर, ऑन their body, जैसे कास्ट के बेसिस पे, सेक्स के बेसिस पे, है ना, रेस और ट्राइब के बेसिस पे लड़ाई दंगे वगैरह होने लगेंगे दोस्तों, है ना।
On the basis of wealth, wealth के बेसिस पे जो भी आपके बिलीफ सिस्टम होंगे उनको फॉलो कर कर। All this source of injustice and lead the fragmentation society while our natural acceptance is the undivided society and universal human order. तो हमारा नेचुरल नेचुरल एक्सेप्टेंस हमारा क्या है कि भाई हम लोग एक अच्छी सोसाइटी में रहें जो सोसाइटी अनडिवाइडेड नहीं हो, ठीक है। तो ये आपको समझ आ गया होगा जस्टिस क्या है। अगर इसका डायग्राम की बात करूँ तो डायग्राम आप लोग बना सकते हो। यहाँ पर सेल्फ आई है और ये रिलेशनशिप है दूसरे सेल्फ आई से, यानी कि दोस्तों यहाँ बॉडी की बात नहीं जा रही है, एक फीलिंग्स होती हैं दोस्तों। अगर आपके अंदर फीलिंग है और वही फीलिंग सामने वाले के अंदर फीलिंग्स हैं, अगर आप लोग फीलिंग्स की बेसिस पे अटैच हो ना तो आप दूसरे का बुरा चाह ही नहीं सकते। तो वही चीज़ है, बॉडी की बेसिस पे अटैच नहीं रहना। तो वही है, यहाँ पर सेल्फ आई और यहाँ दूसरे का सेल्फ आई है और रिलेशनशिप के बारे में बताया जा रहा है। यहाँ हो क्या रहा है दोस्तों, recognise the value feelings in a relationship, फिर फुलफिलमेंट ऑफ वैल्यूज़, वैल्यूज़ का फुलफिलमेंट होना चाहिए, एवेल्यूएटिंग द फुलफिलमेंट्स, उसको एवेल्यूएट किस तरीके से कर सकते हो आप वो, फिर म्यूचुअल हैप्पीनेस आपको मिल ही जाएगा। और यहाँ पर जो ये जो पॉइंट दे रखा है ना दोस्तों, ये पॉइंट आप हर जगह लगा सकते हो। क्या है, having explore the harmony in the human being we are able to explore the harmony in the family. सबसे पहले हम लोग बोला जा रहा है ना, तो आपको समझ भी आ रहा होगा, having explore the harmony in the human being, सबसे पहले हार्मनी आप एक्सप्लोर करोगे ह्यूमन बीइंग के अंदर, we are able to explore harmony in the family, उसके बाद हम लोग एबल हो जाएंगे कि भैया योग्य हो जाएंगे हार्मनी इन द फैमिली में, ठीक है। This enable us to understand the harmony at the level of society, और ये इनेबल करेगा हमारे लिए कि हम harmony in the level society, society level पे किस तरीके से हम लोग हार्मनी मेंटेन कर सकते हैं, वही सब चीज़ है ना। तो ये आई थिंक आपको समझ आ गया होगा, ये क्वेश्चन यही बोलता है जस्टिस वाला। तो अभी तक आपको तीन क्वेश्चन बहुत अच्छी तरीके से समझ आए हों तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो दोस्तों यही है, care and guidance contribute to excellence of whom you interact with, what are the other feelings that can contribute to excellence generation after generation indirect to the other. तो यहाँ वही बोला गया है कि भाई आपको बताना है कि अंडर इवेल्युएटिंग क्या, इवेल्युएशन क्या होता है, अदरवाइज इवेल्युएशन क्या होता है, केयर क्या होता है, गाइडेंस क्या होता है, है ना, रिवर्जेंस क्या होता है, ग्लोरी क्या होता है, ग्रेटिट्यूड क्या होता है, लव क्या होता है, इन सब के बारे में आपको बताना है। तो one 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 by one इन सबको आपको समझना है। तो देखो सबसे पहले मैं अंडर इवेल्यूशन की बात करता हूँ। तो आगे बात करने से पहले एक मैं छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहता हूँ कि मैंने एक नया चैनल बनाया है Nik MechTech जेई नाम से। अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग से रिलेट करते हो, ब्रांच से हो, तो दोस्तों आप वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वहाँ मैं जितने भी सब्जेक्ट होंगे आपके, है ना, उनको अच्छी तरीके से पढ़ाऊँगा डिटेल में, बिल्कुल बेसिकली कंपटीशन लेवल की तैयारी कराऊँगा। चलो अब हम समझते हैं अंडर इवेल्यूशन के बारे में। तो अगर मैं अंडर इवेल्यूशन की बात करूँ तो when someone is evaluate less than what it is, अगर कोई इवेल्युएट करता है दोस्तों, है ना, किसी बेसिकली यहाँ बोला गया अंडर इवेल्यूशन के अंदर अगर कोई किसी को नीचा समझता है, छोटा समझता है दोस्तों, है ना, और जितना वो है उससे कम उसको समझता है, सोचता है ये मासूम है, तो कहीं ना कहीं वो क्या कर रहा है, उस बंदे की डिसरेस्पेक्ट कर रहा है। Under evaluating someone means disrespecting that them as it so the their abilities have been neglected. जो उनकी योग्यता है उनको नेगलेक्ट कर दिया गया है और उनको डिसरेस्पेक्टेड समझ रहा है, ठीक है। This can give rise to sense of dissatisfaction. I think आपको समझ आ गया। अंडर एवेल्यूशन में वही हो रहा है दोस्तों कि अगर हम किसी को छोटा समझ रहे हैं, मासूम समझ रहे हैं दोस्तों, तो कहीं ना कहीं हम, हम उसकी डिसरेस्पेक्ट कर रहे हैं, तो वही चीज़ है, ठीक है, यहाँ पर लिख दिया गया है। अदरवाइज एवेल्यूशन में क्या है, when we evaluate someone for what they are not, अगर हम उसको किसी को भी एवेल्यूएट करते हैं जो कि वो नहीं है उसके बेसिस पर, it can mean over evaluating someone certain cases under evaluating someone. अगर मैं केयर की बात करूँ तो केयर आप सभी को पता है, केयर क्या है, the feeling of nourishment, looking after, protecting our family and other around us, it is innate feelings of parent toward their parent. तो यहाँ बोला गया है जो, जो पेरेंट्स वगैरह होते हैं, है ना, उनके कितनी चिंता होती है अपने बच्चों की, वो उनका ध्यान रखते हैं कि हमारा बच्चा धीरे धीरे बड़ा हो, अच्छा खाना मिले, अच्छा न्यूट्रिशन मिले उनको, है ना। तो यही वही फीलिंग होती है जो पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए रखते हैं, तो केयर वहीं पर आता है। गाइडेंस की बात करूँ तो गाइडेंस आपको पता है जो आपके बड़े लोग होते हैं वो गाइडेंस देते हैं, उनके कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस बेसिस पे गाइडेंस देते हैं, और ये गाइडेंस आपको काम लाते हैं जब आप जॉब लेने जाते हो या फिर अपना करियर सेट करते हो, तो कहीं ना कहीं आपको गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है। गाइडेंस आपके एल्डर्स भी देते हैं, आपके टीचर्स वगैरह भी देते हैं, तो ये गाइडेंस के अंदर आ गया। अगर मैं दोस्तों रेवरेंस की बात करूँ तो यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों, अगर कोई दोस्तों क्या कर रहा है, it means to show honour and respect for something और समवन। ये क्या शो करता है दोस्तों रेवरेंस, कि हम किसी को ऑनर कर रहे हैं, यानी कि उसको रेस्पेक्ट दे रहे हैं। It is a feeling of honour and respect toward someone who had achieve excellence in life. अगर कोई भी इंसान ऐसा है दोस्तों जिसने अपनी लाइफ में बहुत अच्छा अचीव कर रखा है, है ना, अच्छे लेवल पे अपनी लाइफ जी, जी रखी है, उनको हम लोग रेस्पेक्ट करते हैं, तो वो रेवरेंस में आता है। ग्लोरी के अंदर क्या है, ये क्या है कि भाई अगर किसी ने अच्छी लाइफ अचीव कर रखी है, है ना, अगर हमको, हम उसको एक तरीके से उसको क्या मान के चलते हैं दोस्तों, उसको एक, एक मान के चलते हैं फ्यूचर जनरेशन के लिए कि भाई एक एग्जाम्पल सेट हो जाता है ना कि इसने, इन्होंने ऐसा कर रखा है अपनी लाइफ में, इस फील्ड में ऐसा कर रखा है, तो ऐसा आप भी कर सकते हो। एक तरीके से एक एग्जाम्पल सेट हो जाता है, वो ग्लोरी के अंदर आता है, यानी कि वैभव।
People who have been able to live exemplary life achieve glory, अगर उन्होंने अपनी लाइफ में ग्लोरी अचीव कर रखी है, यानी कि वैभव अचीव कर रखा है। When someone make effort to achieve excellence and achieve it, अब कोई चाहता है उसके मतलब ऐसा अचीवमेंट चाहता है, कुछ किसी ने कुछ अचीव करके रखा है अपनी लाइफ में, कुछ बहुत बड़ा कर रखा है लाइफ में, अगर कोई और दूसरा वैसा बनना चाहता है उसकी तरह, तो कहीं ना कहीं वो एक एग्जाम्पल सेट करके जाते हैं वो लोग, तो वो ग्लोरी के अंदर आप लोग लिख सकते हो। ग्रेटिट्यूड में क्या आता है दोस्तों, फीलिंग ऑफ थैंकफुल। हम किसी को, आ, ऐसी फीलिंग होती है जब हम किसी को थैंक बोलना चाहते हैं दोस्तों, है ना, तो वो आपको ग्रेटिट्यूड के अंदर आएगी। जब कोई आपकी हेल्प करता है तो आप लोग थैंक्स बोलते हो ना, वो। अब हम बात करते हैं लव के बारे में। यहाँ पर लव क्या है, it is a sense of affection and retardness people around us. वही आप सभी को लव के बारे में तो सबको पता है, मैं क्या कौन होता हूँ लव के बारे में बताने वाला, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Explain the feeling of care and guidance, what role do these feeling have a parent child relationship. ठीक है, तो वही केयर और गाइडेंस का किस तरीके से रोल होता है, तो आपको पता है केयर और गाइडेंस के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। अब अगर मैं रोल की बात करूँ केयर और गाइडेंस की, तो आप सभी को पता है in the care role you take care your children basic need, जो आपकी चिल्ड्रन की बेसिक नीड है, है ना, उनकी टेक केयर करना दोस्तों, सच एज फूड, जैसे फूड हो गया, मेडिकल केयर हो गई, शेल्टर हो गया, क्लॉथिंग हो गई, as well as give love, attention, understanding, acceptance, time and support. तो ये सब क्या है दोस्तों, केयर के अंदर आ गया। अब अगर मैं बात करूं the other part of your job, जब आप लोग जॉब चाहते हो as a parent to provide guidance, तो आपके पेरेंट्स क्या करते हैं, आपको गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं फॉर, है ना। In this role you give direction, आपको डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं, यूज डिसिप्लिन, है ना, बोलते हैं डिसिप्लिन में रहना, सेट लिमिट्स, लिमिट सेट करते हैं, एस्टेब्लिश करते हैं, follow through the consequences, hold your children accountable from their behaviour, कैसा वो बिहेव कर रहे हैं, टीच वैल्यूज़, वैल्यूज़ को भी टीच करते हैं। तो ये सब क्या है दोस्तों, role and care and guidance. तो आज की वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चंस इसके रह गए उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के।